हाई गाईज, वेलकम गेंट वर यूट्यूब चैनल आज दा लेक्चर बहुत इंपोर्णन रहने वाला है क्योंकि इस विच असी जेनल साइंस दा एक इंपोर्णन टॉपिक करने वाले हाँ जिस दा नाम है जी नेच्रल रिसोर्स जा कुदरती साधन ता इस दे जड़े MC के टाइप कोशन है वो आप इस वीडियो दे विच कवर करांगे सो शुरू करने तो पहला शोटी जी रिक्वेस्ट है कि जेकर तुसी इस चैनल ते फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो ता इस चैनल नूँ सब्सक्राइब कर लगो आते नाली बेल आइकन नूँ प्रेस कर लगो क्योंकि इस चैनल ते थानू हर एक कॉम्प्टेटिव एक्जाम दा पूरा स्लेपस बहुत ही सिंपल वेदना तियार कर वाया जानता है आते नाली और अपडेट्स भी प्रवाइड कर आई जैन दियान ता शुरू कर दें आसी आज दे लेक्चर नूँ जिस दे नाम है जी कुद्रती साधन नाच्रल रिसोर्सेद ता फर्स्ट कॉशन आपने कॉल इन विच्चों केड़े कुद्रती साधन नहीं हन ता जो आपने कॉल ओप्शन ने फर्स्ट है पाणी सैकेड़े जंगल थर्ड है पूमी एंड फोर्थ है फैक्ट्रियां इस दे जो राइट एंसर होवेगा वो होवेगा जी फैक्ट्रियां क्योंकि बाकी जो तिन है वह आपने कॉल कुद्रती साधन नहीं पहरा हुं जो इसलिए आप इन विच्चों कुद्रती नहीं कंवागे इनना चो केड़िया कुद्रती साथ न दिया कि उसमान फर्स्ट आप्शन आपने को कदे ना खतम होने वाले, सैकिन है खतम होने वाले, सी आप्शन आपने को बोथ A and B, या D and L चों कोई नी, तैस्द जो राइट अंसर होवेगा, वो होवेगा आपने कोड़ सी आप्शन, क् जड़िया कुद्रती साथन है, natural resources है, इनना ती जड़िया टाइप से, वो फर्स्ट आपने कोल, कदे ना खतम होने वाले, सैकिन है खतम होने वाले, तैस्ट थर्ड कोशन आपने कोल, इनना विच्चो केड़े, ना नम्योन योग कुद्रती साथन हान, तै ना नम्योन खतम होन तो बात दुबारा प्राप्त नहीं कर सकते, उनना नो की क्या जानता है, ना नम्योन योग कुद्रती साथन क्या जानता है, तै इस definition दे, according आपने कोल, लबबंद कोशी कर देया, तै आपने को उप्शन है, फर्स्ट है हवा, सैकिन है कोला, थर्ड है पत्रोलियम, एन फोर्थ है, बोथ B and C, ता इस दा जो राइट अंसर होवेगा, उपने कोल, बोथ B and C, ता ओ कीता जा सकता है उन और की काम है कि आपने को इन विच्छों कोई नहीं इस दर जो राइट अंसर होएगा वह होएगा अपने को डी ऑप्शन इन विच्छों कोई के जड़ा है इन अविच्छ में आपने कोहनहाँ सकता हुप वैच्छ क्या नहीं नहीं होएगा इस दो अपने कोचै आपने कोऊड़ मेच को क्य स्थान केizado होखा हा वा पानी सूर दी रोष्न आदे जड़ेये ओ नम आ मिउच्छों कोई नहीं होएगा ता next question है आपने कोल इनना विच्छो केड़ा रोग प्राव एगनी किरनानाल हुंदा है और option ढवने कोल है जा टबडिक अखादा मोधिया जा इनना विच्छो कोई नहीं टार इस दा जो राइट अंसर होवेगा ओ हुवेगा आपने कोल अखा दा मोधिया इस दा राइट अंसर है अखादा मोतिया इस तो अलावा चमडी दा कैंसर जो है वह भी प्रावेंगनी करना देकारन हुंदा है ता नेक्स्ट कोशन देखने आपा इनना विच्चों केड़ा परमानू उर्जादा स्रोथ है option अपने कोल uranium, thorium, ताता इस दा जो राइट अंसर है अपने कोल हो होगा जी, C option क्योंकि ये दोनों ही प्रमानू उर्जादा स्रोथ ने, बोध ता नाक्स्ट कोशन देखने आपा इनना विच्चों पानी परदूशन दा कारन नहीं है ता देखो इदन दे कोशन आपनों एक्जाम दे विच्च बहुत जादा कन्फ्यूज करनेगे क्योंकि ये नने थे नई वर्ड यूज कीता है कि इनना विच्चों पानी परदूशन दा कारन नहीं है ता अपा option देखांगे पानी परदूशन दा कारन नहीं है ता इस दा जो राइट अन्सर होवेगा जी C option क्योंकि ए जड़ा है ये पानी पर दूशन दा कारण नहीं है नेक्स्ट देखते हैं पहाडी मिट्टी किस किसम दी हुंदी है देखो जी पहाडी मिट्टी इस दा जो देखिए इस दा राइट अंसर बने का आपने को रेतली नेक्स्ट देखते हैं किस मिट्टी विच कारण दी मातरा थोड़ी हुंदी है इंपोर्डन कोशन है ये वाला भी ता इस दा जो राइट अंसर रवेगा ओ होवेगा आपने को मारुथली मिट्टी मारुथली मिटी दे वेच कारबन दी मातरा बहुत थोड़ी हुंदी है ता नेक्स्ट देखते हैं आपने विचों संकट का लिएन जादिया दी उधारन है ता फर्स्ट ऑप्शन आपने कॉल चीता सैकेंड है A.C.I. जंगली गदा थर्ड आपने कॉल दो में A and B एंड फॉर्थ है इन विचों कोई नी ता इस दा जो राइट अंसर रवेगा और रवेगा आपने कॉल सी ऑप्शन दो में A आते B क्योंकि जीता आते A.C.I. जंगली के दा ए दोनों जो है संकट क्लीन जातिया दी उधारन है इस तो अलावा कस्तूरी वाला हिर्ण जो है वो भी एक संकट क्लीन जातिया दी उधारन है वो भी आपने कॉल एक्जाम दे विच मिल सकता है नेक्स्ट कोशन आपने कॉल वायू मंदल विच नियोन गैस दी मातरा किनी है इंपोर्टन कोशन ए वाला भी इस दा जो राइट हैं से रहेगा आपने कॉल वो हो वेगा जी डी ऑप्शन 0.93% नियोन गैस दी मातरा है वायू मंदल दे विच ता इस तो अलावा जेकर आपा गल करिए अधर गैस दी इस तो अलावा जो नाइट्रोजन गैस है नाइट्रोजन दी जो 0.03% जो है वो है कार्बन डाइकसएट दी इस तो अलावा आपने को रहेजन दी जो ने उजोन एंड अमोनिया उस दीकिनी है बोथ जो है 0.04% जो है उनना दी अपने कोल मातरा मिलेगी वायू मंदल दे विच ता नेक्स्ट कोशन है आपने कोल उजोन पर्त वायू मंदल दे के डे पाग विच है again very very important question है ता इस दा जो राइट अंसर है वे आपने को ओ है स्ट्रेटो स्फियर ता स्ट्रेटो स्फियर दे विच जो है उजोन पर्त मिल दी है ता इसनो अपने कुछ एक्स्प्लेन करांगे जो है स्ट्रेटोस्फियर है यह आपने को दूसरी परतो भेगी वायू मंदल दी ताँ एक इन्नी उचाईते ही है यह है गी जी 16 तो 60 किलोमेटर देविचकार जो है स्ट्रेटोस्फियर पाई जांदी है ताँ इस दे उपर जान देना लिए ताब मान आपने को वददा है इ थर्मोस्फियर इस विजताब मन वददा है ताँ स्ट्रेटोस्फियर और थर्मोस्फियर जो है वददा है उपर जान दे मीजोस्फियर और ट्रोपोस्फियर देविच कटदा है तेन दी जेकर उचाई दिगाल करिए ताँ जेकर मीजोस्फियर दिगाल करिए यह है जी 60 क इस दी जो चाहिए है वो है जी 100 km वद है उस तो उपर जड़ी भी आवेगे आपने को थर्मो स्फियर होएगी ता यसी आपने कुछ important question ता लास्ट question जो अपने को यह जी IUCN दा पूरा नाम important question दा इस चैप्टर जो बन सकता है ता इस दा जो पूरा नाम है वो है जी D option international union for conservation of nature and natural resources ता एस ही आपने कौल कुछ important question इन दे विच्चों ही आपने exam दे विचे question मिलन दे बहुत ही ज्यादा chance है गया ता I hope तोनू वीडियो बहुत दिया लगी होगी इसमें दूसी वाद वाद शेयर करना है ता मिल दे हाँ next वीडियो दे विच थैंक यू